हुआ नहीं। एक तरफ जब बातचीत होती है, टेबल टॉक किया जाता है, जब वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए दोनों ही देशों के प्रतिनिधिमंडल जुड़ते हैं, उसी वक्त गोले बारूद भी दागे जाते हैं। ये दोनों समानांतर चलता है। और इस वक्त बड़ी खबर रूस यूक्रेन युद्ध से जुड़ी हुई, जहां जल्द खत्म हो सकता है युद्ध, ये संकेत मिलने शुरू हो चुके हैं। युद्ध रोकने पर दोनों देशों में सहमति बन चुकी है। हालांकि ये खबर अभी सूत्रों के हवाले से इसकी पुष्टि हो, इसका हम सभी इंतजार कर रहे हैं, पूरी दुनिया इसका इंतजार कर रही है। युद्ध विराम यानी सीज फायर की मांग की जा रही है। रूस यूक्रेन युद्ध पे आज 22वें दिन ये संकेत मिलना शुरू हो चुका है कि ये युद्ध जल्द खत्म हो सकता है। युद्ध रोकने पे सहमति बन चुकी है। फिलहाल जो तस्वीरें हैं वो ज़ेलेंस्की की है, वो अपनी सेना के साथ है और ज़ेलेंस्की ने अपनी पूरी ताकत दिखा दी है। सच है कि सब कुछ बर्बाद हुआ, लेकिन आने वाले वक्त में ज़ेलेंस्की का नाम लिया जाएगा इस तरीके से कि अगर आपके पास हौसला हो, अगर आप चाह ले तो कुछ भी संभव है, क्योंकि रूस जैसे ताकतवर मुल्क, पुतिन जैसे राष्ट्राध्यक्ष के सामने युद्ध के मैदान में 22 दिन तक टिके रहना मामूली बात नहीं है। दुनिया के इतिहास में इसका जिक्र होगा। यूक्रेन और रूस की जंग का केंद्र केवल कीव नहीं है, बल्कि एक शहर ऐसा भी है जहां से लोग किसी भी कीमत पर निकलना चाहते हैं। जिंदा रहने के लिए वो नर्क बन चुका ये शहर छोड़ने की ही आखिरी विकल्प मानते हैं। ऐसे लोगों की गिनती लाखों में है जिनके पास खाने पीने का सामान खत्म हो चुका है। लोगों को मौत इसलिए करीब दिख रही है क्योंकि अगर भूख से ना भी मरे तो बम या मिसाइल से तो उनकी जान जरूर चली जाएगी। अकेले मारियापुल में 2500 लोगों की मौत बमबारी की वजह से होने की खबर है। नर्क बन चुके यूक्रेन के इस शहर में 3.5 लाख लोग ऐसे बताए जा रहे हैं जिनके पास खाने पीने का कुछ भी नहीं बचा है। इसीलिए लोग शहर से भाग जाना चाहते हैं, लेकिन शहर को रूस की फौज ने पूरी तरह से घेर लिया है। इसीलिए लोगों का बाहर निकलना भी अब मुमकिन नहीं है। ऊपर से ठंड ऐसी कि वहां तापमान -5 डिग्री तक पहुंच चुका है। मतलब ये कि -5 डिग्री तापमान में लाखों लोग फंसे हुए हैं। और रूस और यूक्रेन के बीच आज युद्ध का 22वां दिन है। रूस की तरफ से लगातार यूक्रेन के कई शहरों में बमबारी की जा रही है। इस बीच अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को यूक्रेन पर आक्रमण को लेकर उन्हें युद्ध अपराधी बताया। बाइडन ने कहा कि पुतिन एक युद्ध अपराधी हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि पुतिन को भारी कीमत इसकी चुकानी होगी। हालांकि ये पहली दफा नहीं है जब जो बाइडन ने इस तरीके से संकेत दिए हों या बड़ी बातें कही हो, युद्ध अपराधी कहा हो। तानाशाह जैसे शब्द का इस्तेमाल भी पहले कर चुके हैं।
After everything we've seen, are you ready to call Putin a war criminal?
No.
A war criminal, sir. Are you ready to call him a war criminal after?
Oh, I think he is a war criminal.
रूस की अमेरिका को धमकी, पूरी दुनिया को भुगतने होंगे परिणाम, नतीजे भुगतने होंगे। पश्चिमी देशों का रवैया तबाही जैसा है, प्रतिबंध पूरी तरह से असफल रहे हैं। ये रूस की अमेरिका को धमकी है, पूरी दुनिया को इसके परिणाम भुगतने होंगे। ये रूस की तरफ से, पुतिन की तरफ से सीधा मैसेज देने की कोशिश की जा रही है। ये कहा जा रहा है कि जो पश्चिमी देशों का रवैया रहा है उसका परिणाम पूरी दुनिया को भुगतना होगा। अमेरिका को ये धमकी दी गई है, लेकिन साथ साथ पूरी दुनिया का जिक्र हो रहा है क्योंकि दुनिया ने सिर्फ तमाशा देखा, ये भी कहना है पुतिन का। पश्चिमी देशों का रवैया तबाही जैसा है और आप ये कह सकते हैं क्योंकि पश्चिमी देशों का बहकावा, पश्चिमी देशों का प्रभाव और पश्चिमी देशों की तरफ से जो ज़ेलेंस्की को मदद पहुंचाई गई उससे ही ये युद्ध इतना लंबा खिंचा। और ये पश्चिमी देशों को चेतावनी, पश्चिमी देशों को जिस तरीके से धमकी दे रहे हैं, ये कहना है कि पूरी दुनिया इसका परिणाम भुगतने वाली है। मारियोपोल में जितने भी ग्रोसरी स्टोर है वो सभी बमबारी और मिसाइल हमलों की चपेट में आ चुके हैं, जिसकी वजह से अब मारियापोल के लोगों के पास खाने का सामान पूरी तरीके से खत्म हो चुका है। लगातार हो रही बमबारी की वजह से वहां का बिजली सप्लाई का सिस्टम ठप हो चुका है, यहां तक कि लोगों के पास पीने के लिए पानी तक बाकी नहीं बचा है। इसीलिए मार्च की शुरुआत में ही मारियोपोल से निकलने के लिए एक सेफ्टी कॉरिडोर बनाया गया था, जिसकी मदद से 2000 गाड़ियां शहर के बाहर निकल गई और लोगों ने करीब एक दूसरे शहर में शरण ले ली। लेकिन बहुत जल्द सेफ्टी कॉरिडोर भी ठप पड़ गया और रूस की सेना ने शहर को पूरी तरीके से घेर लिया। राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की ने यूक्रेन पर हमले को 9/11 जैसा हमला करार दिया है। उन्होंने साफ कहा कि यूरोप में 80 सालों में ऐसा आतंक नहीं देखने को मिला है। उन्होंने रूस पर नए प्रतिबंध लगाने की मांग की है, साथ ही अमेरिका से एयरक्राफ्ट और एंटी एयरक्राफ्ट हथियार की मांग की है। तो पुतिन और ज़ेलेंस्की दोनों अपने जिद पे अड़े हैं और इस बीच जिस पश्चिमी देश को पुतिन गुनाहगार मानते हैं, पुतिन कहते हैं कि इन्हीं की वजह से सब कुछ हुआ है, ये इनका जो रवैया है वो बहुत खराब रहा है। और इस बीच ज़ेलेंस्की उन्हीं पश्चिमी देशों से मदद मांगते हैं, एयरक्राफ्ट, एंटी एयरक्राफ्ट की डिमांड करते हैं उन्हीं पश्चिमी देशों से जो सवालों के घेरे में पुतिन के हिसाब से हैं। तो सायरन की आवाज हर शहर, हर प्रांत, पूरे यूक्रेन में गूंज रही है। अब कोई भी ऐसा इलाका नहीं बचा है जहां पे रूसी सेना ने गोलीबारी ना की हो।
Пані та панове, друзі, американці, в своїй величній історії ви маєте сторінки, які дозволяють вам зрозуміти українців, зрозуміти нас зараз, коли це потрібно, саме зараз потрібно найбільше.
अब आपको बताते हैं कि ज़ेलेंस्की ने क्या कहा है। ज़ेलेंस्की ने यूक्रेन पर हमले की 9/11 जैसा बताया। ज़ेलेंस्की ने कहा कि 80 सालों में ऐसा आतंक नहीं देखा। उन्होंने रूस पर नए प्रतिबंध लगाने की मांग की, साथ ही एयरक्राफ्ट, एंटी एयरक्राफ्ट हथियार भी मांगे हैं। रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध 22 दिनों से जारी है। पश्चिमी देश यूक्रेन के साथ खड़े हैं। इन सब के बीच रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने फाइनल अल्टीमेटम दे दिया है। पुतिन ने अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन के बयान पर कड़ी चेतावनी दी है। पुतिन ने कहा है कि पश्चिमी देशों की दुनिया पर वर्चस्व कायम करने की महत्वाकांक्षा के चलते पूरी दुनिया को इसके नतीजे भुगतने होंगे। साथ ही पुतिन ने यूक्रेन में सैन्य अभियान को पूरी तरह से सफल बताया। उन्होंने कहा कि धरती को रूस के खिलाफ फौजों का जमावड़ा नहीं बनने देंगे। रूसी राष्ट्रपति ने कहा कि रूस के खिलाफ पश्चिमी देशों का रवैया तबाही जैसा है। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि रूस के खिलाफ पश्चिमी देशों के प्रतिबंध पूरी तरह से विफल रहे हैं। और यूक्रेन रूस के बीच पिछले कई दिनों से जंग छिड़ी है। रूसी हमले में राजधानी कीव में सन्नाटा पसरा है, लेकिन यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर ज़ेलेंस्की पीछे हटने को बिल्कुल तैयार नहीं है। रूसी हमले के जवाब में यूक्रेन ने भी उसके कई कमांडर मार गिराए हैं।
इस युद्ध के बीच यूक्रेन की राजधानी कीव की स्काईलाइन और यहां पसरी खामोशी बहुत डराने वाली है। शहर के आसमान में ये उठता धुआं देखिए, रिहायशी इमारतों पर बमबारी, जलते हुए फ्लैट्स। एक देश को कुचलने के लिए ये ऐसे हमलों की तस्वीरें जिसे देखकर सरकारें घबरा जाएंगी, घुटने के बल बैठ जाएंगी। लेकिन यूक्रेन के राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की ने ऐलान कर दिया है कि वो झुकेंगे नहीं, यूक्रेन रुकेगा नहीं, उन्हें जहां मौका मिलेगा वो रूस को घेर कर मारेंगे।
और इसकी तस्वीरें यूक्रेन से बराबर आ भी रही हैं। रूसी फौज के टैंक और बख्तरबंद गाड़ियां यूक्रेन की फौज का निशाना बन रही हैं। रूस के लिए सबसे नया झटका। रूस का एक और जनरल यूक्रेन युद्ध में कुर्बान हो चुका है। मेजर जनरल ओलेग मितियन और उनकी स्वैट टीम के साथ फौजियों को मारियुपोल के पास यूक्रेन में मारने का दावा किया गया है। मेजर जनरल ओलेग मितवेन रूस सेना के उस एलीट यूनिट को लीड कर रहे थे जो पुतिन के डायरेक्ट कंट्रोल में कही जाती है। रूस को ऐसा नुकसान पहुंचाने वाले यूक्रेन के कमांडर यानी कि Zelensky दुनिया पर बड़ी छाप छोड़।
Government and your people have done for us, for weapons and ammunition, for
अमेरिकी कांग्रेस से मुखातिब होकर जेलेंस्की ने क्या कहा, वो गौर से सुनिएगा।
Remember September the 11th, a terrible day in 2001 when evil tried to turn your cities, independent territories, in battlefields, when innocent people were attacked
Вересня, страшний день 2001 року, коли зло намагалося перетворити ваші незалежні території, ваші міста у поле битви, коли були атаковані люди, звичайні, невинні люди, атаковані з повітря, так, як ніхто не чекав, так, як ви не могли це зупинити.
from air. Yes, just like no one else expected it. You could not stop it.
Наша держава переживає це щоденно, зараз, прямо зараз.
Our country experienced the same every day.
Zelensky America को जगाना चाहते हैं, वो बाइडन से मदद चाहते हैं। जेलेंस्की ने कहा, जेलेंस्की ने अमेरिका से फाइटर जेट मांगे हैं। वो चाहते हैं कि यूक्रेन के ऊपर नो फ्लाई जोन बनाया जाए। जेलेंस्की समझ गए हैं कि उन्होंने 3 हफ्तों से अगर रूस को रोका हुआ है, ऐसे में उनको पश्चिमी देशों से और मदद मिल सकती है, तो वो पुतिन के सारे प्लान पर पानी फेर सकते हैं। जेलेंस्की के इसी आत्मविश्वास को डिगाने की रूस ने बहुत कोशिश की है। पुतिन का सारा गुस्सा राजधानी कीव पर उतर रहा है।